नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी हिस्ट्री सीरीज़ में, जिसमें कि इससे पहले चैप्टर में हमने देखा कुछ समृद्ध गांवों के बारे में और खुशहाल शहर, समृद्ध गांव, इस तरह से कुछ उनके बारे में देखा, जिसमें कि हमने इससे पहले जाना कि उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत आज से तीन हज़ार साल पहले हुई थी। लोहे के प्रयोग में जो बढ़ोतरी हुई थी, नगर, आहत सिक्के जो कि सोने और चांदी के बनाए जाते थे, आज से कम से कम से कम 2500 साल पहले के बारे में जाना। संगम साहित्य की रचना की शुरुआत के बारे में जाना जो कि आज से 2300 साल पहले हुई थी। और इसी तरह से हमने अरिकामेडु का पत्तन जो कि लगभग 2200 से 1900 साल पहले का था, उसके बारे में हमने चर्चा की। तो लगभग आज से 2200 से 1900 इससे पूर्व की चर्चा हम कर चुके हैं कि उस समय के गांव किस प्रकार के थे, गांव में शासन व्यवस्था किस प्रकार की, जो राज्य था राज्य की शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी और उस समय के नगर जो थे उन पे किसका शासन होता था, तो इस बारे में हमने चर्चा की है। अब हम चैप्टर नंबर टेन में देखेंगे व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री। तो इसके बारे में हम देखेंगे। तो यहाँ पर जो जगनी नाम की एक लड़की है वह बाज़ार में घूम रही है, मेले में घूम रही है, जहाँ पर उसने देखा कि स्टील के चमकदार बर्तन, रंग बिरंगी प्लास्टिक की बाल्टियाँ, सोख जो चमकदार रंग होते हैं उनके फूलों के प्रिंटों वाले कपड़े, चाबी से चलने वाले खिलौने, तो इस तरह की चीज़ें जब वह देखती है तो वे उन दुकानदारों को देखती है जो कि क्या करते हैं, रात को अपना सामान समेट करके वापस चले जाते हैं, दिन भर अपना सामान बेचते हैं और रात रात को वापस चले जाते हैं। तो जगनी हैरान होती है और सोचती है कि ये लोग हमेशा यह काम करते हैं, घूमते रहते हैं। तो उसकी माँ ने बताया कि वे लोग व्यापारी होते हैं, वे चीज़ें जो उन जगहों से ख़रीदते हैं, यहाँ ये बनाए, जहाँ वो ऐसी जगहों से चीज़ें ख़रीदते हैं जहाँ वे बनाए जाते हैं और फिर मेलों में इन चीज़ों को बेचते हैं। तो अब जगनी जो है वह सोचती है कि ये व्यापारी क्या होता है, व्यापार करना क्या होता है, तो इस बारे में हम भी जानेंगे कि ये क्या-क्या चीज़ें हैं, जो हमारा पुराना पुराने समय का व्यापार था वह किस तरह का होता था। जैसे कि हमने चैप्टर नाइन में हमने देखा ही था कि काले पॉलिश किए हुए जो बर्तन थे उनके बारे में हमने पढ़ा, ये बहुत खूबसूरत होते थे। ये ख़ास तौर पर जो कटोरियाँ थी, थालियाँ थी, वे क्या थी, अनेक पुरास्थलों से हमें भारत महाद्वीप में मिली हैं। तो सवाल यह उठता है कि इन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुँचे होंगे।
ठीक है, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि यहाँ ये बनते ही थे। ठीक है, जहाँ पर इनकी प्राप्ति हुई है ऐसा समझा जाता है कि यहाँ पर ये बर्तन बनते ही थे, वहाँ से व्यापारी इन्हें ले जा कर के क्या करते थे, अलग-अलग जगहों पर बेचते थे। जैसे कि आज मेलों में जो वो व्यापारी होते हैं वो अपने सामान को बेचते हैं। तो दक्षिण भारत में सोना, मसाले जो होते हैं वो अभी भी होते हैं। तो ये ख़ास तौर पर क्या जो काली मिर्च है, कीमती पत्थर हैं, वह क्या था, दक्षिण भारत इनके लिए प्रसिद्ध था। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से जाना जाता था। तो व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज़ों और सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे। दक्षिण भारत में ऐसे अनेक रोमन सिक्के प्राप्त हुए हैं जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि रोम के साथ अच्छा व्यापार चलता था। इसका मतलब क्या है कि रोम में क्यों क्या होती थी, जो हमारी काली मिर्च थी उसकी बहुत मांग थी। तो जब हमने काली मिर्च रोम को बेच दी तो रोम से क्या आए होंगे, मुद्रा आई होगी। तो वो मुद्रा क्या हुई, हमारे भारत में प्राप्त हुई। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि रोम के साथ अच्छा व्यापार था। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि व्यापार से जुड़ी हुई उस समय की एक कविता यहाँ पर उसका प्रमाण मिलता है। जो संगम काल की जो कविताएँ हैं उनसे प्रमाण मिलता है। तो यहाँ पे एक कविता दी हुई है, वह पूर्वी समुद्र तट पर स्थित पुहार पत्तन से लाए जाने वाले माल का यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, समुद्री जहाज़ों पर लाए गए तेज तरार घोड़े, गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियाँ, हिमालय से मिले रत्न और सोना, दक्षिण की पहाड़ियों से चंदन की लकड़ियाँ, दक्षिणी सागर के मोती, पूर्वी सागर के मूंगे, गंगा और कावेरी की फसलें, श्रीलंका से आए खाद्यान्न, म्यांमार के बने मिट्टी के बर्तन, दुर्लभ कीमती आयात। तो देखिए, एक यही एक छोटी सी कविता ने उस समय का पूरा का पूरा जो वर्णन है वह कर दिया है कि कौन सी चीज़ कहाँ से प्राप्त होती थी, कहाँ से उसका व्यापार होता था। तो इस पूरी कविता से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें कहाँ-कहाँ पर उस समय उपलब्ध थी और कहाँ-कहाँ से उनका व्यापार होता था। तो देखिए, अब हम यहाँ पर भी देखते हैं, जैसे कि बोल रहा है कि हिमालय से मिले हुए रत्न और सोना, यानी कि हिमालय में रत्न और सोना मिलते थे। काली मिर्च हमें पता है कि साउथ वर्तमान दक्षिण में वहाँ पर मिलती हैं। दक्षिणी सागर के मोती, पूर्वी सागर में मूंगे मिलते होंगे। गंगा और कावेरी जो उस समय भी क्या थी, फसल के लिए प्रसिद्ध, जो गंगा और कावे, कावेरी जो दोआब क्षेत्र है वहाँ पर क्या मिलते होंगे, अच्छी फसलें होती होंगी। तो इस चीज़, इस तरह की चीज़ें ये इस कविता ने हमें पूरा पूरा अब बता दिया है। तो व्यापारियों ने कई समुद्री खोज रास्ते खोजे थे। इनमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते थे, कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के पार को वो व्यापारी पार करते थे, ठीक है। नाविक मानसूनी हवा का फ़ायदा उठा करके अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। इसका मतलब क्या है कि जो जिस समय क्या होती हैं, मानसूनी हवाएँ चलती हैं, तो उस समय क्या होते थे, जो ये नाविक थे वे वो चलना प्रारंभ करते होंगे, तो मानसिक जो मानसूनी हवाएँ हैं वे क्या कर देती हैं, जिस दिशा में वो हवाएँ चल रही हैं उसी दिशा में उनकी नाव जल्दी से जल्दी चल जाती होगी। तो वे अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट पर, ये जो इस महाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुँचना चाहते थे, तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून के साथ वे चलना पसंद करते थे। इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाज़ों का निर्माण किया जाता था, क्योंकि जब हवाएँ चलेंगी तो हवाएँ झटका भी मारेंगी, कभी तेज़ होंगी कभी धीमी होंगी, तो इनके लिए मजबूत जहाज़ भी चाहिए होते थे। दक्षिणी पश्चिमी मानसून कहाँ से चलते हैं? दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो होते हैं वे आ, हमारा जो दक्षिण और पश्चिमी हिस्सा है वहाँ उस तरफ बहते हैं। तो ये क्या करते थे, जो ये व्यापारी हैं वे इसी मानसून के साथ चलना प्रारंभ अच्छा समझते थे। समुद्री तटों से लगे राज्य, इसके बारे में हम देखेंगे कि इन इन राज्यों की क्या-क्या भूमिकाएँ थी उस समय में। तो जो भारत महाद्वीप है, हमारा उपमहाद्वीप है, भारत एक क्या है, उपमहाद्वीप है, भारत को एक उपमहाद्वीप कहा गया है, ठीक है। तो भारत जो एक उपमहाद्वीप है उसका जो समुद्री तट तट है उसकी क्या-क्या भूमिकाएँ थी इसके बारे में हम देखेंगे। तो देखिए <clears throat> जो इसका तटीय क्षेत्र था, क्योंकि हम हमको पता है हमारा जो दक्षिणी क्षेत्र है वह दोनों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, तो इसमें बहुत से पहाड़ और पर्वत और नदी के मैदान हैं। ये भी हम जानते हैं कि हमारा जो यहाँ क्या है, पश्चिमी घाट पर्वत है, पूर्वी घाट पर्वत है, यहाँ पर पश्चिमी तटीय मैदान है, यहाँ पे पूर्वी तटीय मैदान है, ये इस तरह से। तो नदियों के किनारे इलाके में जो कावेरी नदी का मैदान क्या था, सबसे ज़्यादा उपजाऊ था। मैदानी इलाके तथा तटीय इलाकों के सरदारों और राजाओं के पास काफ़ी क्या होती थी, धन संपदा होती थी, क्योंकि वो क्या थे, उपजाऊ थे। तो धीरे धीरे क्या हो गए, वे खूब अमीर हो गए और उनके पास धन संपदा और शक्ति आ गई। तो संगम की कविताओं में मुवेनदार की चर्चा मिलती है। मुवेनदार कौन होते थे? यह एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ होता है तीन मुखिया। इसका प्रयोग तीन शासक परिवारों के मुखियाओं के लिए किया गया है। ये थे चोल, चेर और पांड्य। इसके बारे में हमने पहले भी बात की थी कि ये क्या थे, आ, मानचित्र में इनका इनको दिखाया गया है। तो ये करीब 2300 साल पहले दक्षिण भारत में काफ़ी शक्तिशाली माने जाते थे। इन तीनों मुखियाओं के अपने अपने दो सत्ता केंद्र थे। इनमें से एक तटीय हिस्से पे और दूसरा अंदरूनी अंदरूनी हिस्से में था। इस तरह छह केंद्रों में से दो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक चौल का पत्तन पुहार या कावेरीपट्टनम, दूसरा था पांड्यों की राजधानी मदुरै। ठीक है, हम इनके बारे में पहले से हमने देखा हुआ है कि ये पहले से ही बहुत इतिहास में इनका वर्णन मिलता है। तो अब हमें रीज़न भी पता चल गया है कि क्यों, क्योंकि दक्षिण भारत क्या था, खूब समृद्ध था, वहाँ पर उपजाऊ भूमि थी। तो जब उपजाऊ भूमि थी तो इसलिए मदुरई हो गया, ये क्षेत्र क्या हो गए, खुद ब खुद समृद्ध हो गए। तो जो ये मुखिया लोग थे वे नियमित कर के बजाय उपहारों की मांग करते थे। ठीक है, जैसे हमने देखा कि उत्तर भारत में क्या होता था, वहाँ के जो थे राजा क्या करते थे, कर लेते थे किसानों से। तो यहाँ पर ये क्या करते थे, उपहार मांगते थे। कभी-कभी ये सेना सैनिक अभियानों पर भी निकल पड़ते थे और आसपास के इलाकों से शुल्क वसूलते थे। इनमें से कुछ धन वे अपने पास रख लेते थे, बाकी अपने समर्थकों को, नाते रिश्तेदारों को, सिपाहियों को, कवियों को बांट देते थे। तो अनेक संगम कवियों ने उन मुखियाओं की प्रशंसा में कविताएँ लिखी हैं जो उन्हें कीमती जवाहरात, सोने, घोड़े, हाथी, रथ और सुंदर कपड़े दिया करते थे। तो इनके लगभग 200 वर्षों के बाद पश्चिमी भारत में सातवाहन नामक राष्ट्रवंश का प्रवाह पड़ा। सातवाहनों का सबसे मुख्य जो राजा था वह था गौतमी पुत्र सातकर्णी। उसके बारे में हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री के एक अभिलेख से पता चलता है। वह और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते हैं। ठीक है, दक्षिणापथ के स्वामी कौन कहा जा कहे जाते हैं? सातवाहन शासक क्या कहे जाते हैं? दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते हैं। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता। ठीक है, तो पूरे दक्षिणी क्षेत्र के लिए भी यही नाम प्रचलित होता था। श्री सातकर्णी ने क्या किया, पूरे पूर्वी, पश्चिमी तथा दक्षिणी तटों पर अपनी सेनाएँ भेजी थी। क्योंकि हम जानते हैं कि पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी तट जो है, जो है आपके भारत उपमहाद्वीप का, वहाँ वहाँ सातवाहन शासकों का राज था। अब हम देखते हैं रेशम मार्ग की कहानी। रेशम मार्ग की कहानी में क्या है कि कीमती चमकीले रंग और चिकनी मुलायम बनावट की वजह से जो है जो रेशम के कपड़े थे वह अधिकांश समाज में क्या थे, बहुत ही बहुमूल्य माने जाते थे। रेशमी कपड़ा तैयार करना एक जटिल प्रक्रिया थी। रेशम के कीड़े से कच्चा रेशम निकालकर सूत कताई होती थी और फिर उससे कपड़ा बना जाता था। रेशम बनाने की जो प्रक्रिया थी वह तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में करीब सात हज़ार वर्ष पहले हुआ था। ठीक है, तो रेशम का जो सबसे पहले आविष्कार हुआ वह कहाँ हुआ था? चीन में हुआ था। इस तकनीकों की को उन्होंने हज़ारों साल तक क्या किया, बाकी दुनिया से छुपा करके रखा। पर चीन से पैदल, घोड़ों या ऊँटों पर कुछ लोग दूर दूर तक जाते थे और अपने साथ रेशमी कपड़े भी ले जाते थे।
जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग या सिल्क रूट कहलाता था। तो देखिए इससे हम क्या वो कर सकते हैं कि भाई चीन के पास थी क्या तकनीकी, रेशम की तकनीकी, ठीक है, जिसको कि क्या किया उसने पूरी दुनिया से छुपा करके रखा। अब क्योंकि ये बहुत ही क्या था, रेशम बहुत ही लोकप्रिय हो गया था, बहुत मुलायम था, बहुत अच्छा था, तो इसलिए लोगों को अब उसको पसंद आने लग गया। तो अब क्या करने लगे, चाइना के लोग उसे दूर दूर देशों में जा कर के बेचने लग गए। तो आ, तो इसलिए जिस जिस रास्ते से वे लोग गए उसे बोला गया सिल्क मार्ग या सिल्क रूट या रेशम मार्ग। कभी-कभी चीन के शासक ईरान और पश्चिमी एशिया के शासकों को उपहार के तौर पर रेशम के कपड़े भेजते थे। यहाँ से रेशम के बारे में जानकारी और भी पश्चिम की ओर फैल गई। करीब 2000 साल पहले रोम के शासकों और धनी लोगों के बीच रेशमी कपड़े पहनना एक फैशन बन गया था। इसकी कीम-, कीमत भी बहुत ज़्यादा ही थी, क्योंकि चीन ने इसे लाने में दुर्गम पहाड़ी और रेगिस्तानी रास्ते से होकर जाना पड़ता था। यही नहीं, रास्ते के आसपास रहने वाले लोग व्यापारियों से यात्रा शुल्क भी मांगते थे। तो इसमें सिल्क रूट उसकी शाखाओं को दिखाया गया है, जो हमने एक मानचित्र देखा था वहाँ पर थोड़ा हमने समझा नहीं पाए थे, लेकिन अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वे किस तरह के रूट थे, वो रेशम मार्ग क्या था। कुछ शासक इसके बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण करना चाहते थे, क्योंकि इस रास्ते पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से क्या होता था, कर अच्छा मिलता था, शुल्क और तोहफे अच्छे मिलते थे। इसके बदले में ये शासक इन व्यापारियों को आ, क्या करते थे, जो लुटेरे होते हैं उनसे इनकी रक्षा करते थे। जो सिल्क रूट है, क्योंकि वो क्या होते थे, चाइना से ही सिल्क बन के आ रहा है, तो अब जहाँ जहाँ पर ये ठहरेंगे वहाँ के राजा क्या चाहते थे आ, कि इनको रोक करके इनसे तोहफे, शुल्क और कर के रूप में लाभ कमाते थे। सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कौन थे, कुषाण थे। करीब 2000 साल पहले मध्य एशिया तथा पश्चिमोत्तर भारत पर इसका शासन था, वो हम जानते हैं। पेशावर और मथुरा इनके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र थे। तो कुषाणों के दो शक्तिशाली केंद्र थे, पेशावर और मथुरा। तक्षशिला भी इनके ही राज्य का हिस्सा था, जो कि अभी कहाँ है, वर्तमान पाकिस्तान में है। इनके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य में भेजा जाता था। ठीक है, तो इस महाद्वीप में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले जो शासक थे वे क्या थे, कुषाण थे। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बन जाता है कि जो भारत उपमहाद्वीप था उस पर सबसे पहले जो किया था सोने के सिक्के जारी किसने किए थे, तो वो किए थे कुषाणों ने। सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले जो व्यापारी थे इनका उपयोग किया करते थे, किनका, जो ये सोने के सिक्के थे इनका उपयोग किया करते थे। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि <clears throat> कि किस तरह से सिल्क रूट और व्यापार उस समय का होता था और जो जो स्थानीय राजा थे वह किस तरह से उन व्यापारियों से कर वसूल करते थे तो और इसका लाभ कमाते थे। तो <clears throat> यहाँ पर हमने व्यापार के बारे में जाना। इसके बाद हम अन्य और बातें जानेंगे बौद्ध धर्म के प्रसार के बारे में, क्योंकि यह पाठ थोड़ा लंबा नहीं हो जाए इसके लिए हम इस चीज़ को, इस इस जो भाग को दूसरे पार्ट में आपको बताएंगे। तो फ़िलहाल वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।